वाल्मी की समाज की तरफ से लटन उके सदर कैंट स्थित महर्शी वाल्मी की चौक पर आयोजित कारिक्रम में पहुचे राजनार सिंग्ग। इस मौके पर रक्षा मंत्री राजनार सिंग्ग ने उनकी प्रतिमा पर माल्यारपन किया और महर्शी वाल्मी के विचारों को जो अज प्रचमा को वाल्याट मन करूंगा और अपने ही वेक्ति को मैं करूंगा उसी निमित में यहां पर आया हुआ था महाथ सुख्वी वाल्वी का जहां तक प्रस्म में सारा विश्व जामता है कि वालमिकी रामा एनकर चैटा वो थे और जिस राम का के चरित रखा जो उन्होंने चित्रन किया है उसी आधार पर आज भारत में ही नहीं बलकि दुनिया के कई देशों में जहां भारती रहती है आज राम लीला का मंचन होता है मारसी वालमिकी के राम मैं ऐसा मानता हूँ कि वह केवल राजा ही नहीं थे बलकि वह लोक नायक थे वह संसकार पुरुष थे वह यूग पुरुष थे वह आउतार पुरुष थे और धरम की परतिमृत्य थे और मर्यादापुर्शत्तम थे इस रूप में जितने भी भारतवाशी हैं चाहे दुनिया किसी भी कोने में हो मरे अदापुर्जितम भग्वार्म को देखते हैं और उनका चित्रन जो किया है वो महरस्वीबाल में किया है मैं महरस्वीबाल में की जी कि प्रटी बुना हां हर रहे से अपनी गहरी आफ्षा की अभिव्यक्त करता हूं और इस बाल्मिकी येंटी के आफसर अस्थमस्त देश्वाशियों को मैं हर देख बड़ाई आप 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 सबस्त रहिए देश की जनता का पूरा वरोशा पूरा विश्वास हमारे प्रखाम वंतरी बोदी जी के प्रती है और दोहजार शॉवीस के चुनाओं में क्या कि अल मैं नहीं कह रहा हूं बहुत सारे राइनेटिक निस्टेशक भी इस अच्चाई को सीकार करते हैं दोहजार शॉवीस नदी भारत का प्रखाम वंतरी बोई बनने जा रहा है क्लियर मेजारटी के साथ वसर इंडर्ण रखोती है